मुझे वो जगा इतनी अच्छी लगी, मन किया वही रुख जाओं। आज के बाद, जब भे मुझे फ्री टाइम मिलेगा या मेरा मन करेगा, मैं वाज जरूर चाओंगी। हलो? हाँ ड़री मैं फोन करने ही वाला था, सोचा तो कहीं बेजी होगा। मैं बेजी था, इसलिए फोन नहीं किया, या खुद ही कहीं बेजी था। चल लड़की का नाम बोल। ओ, तो साही ने तुझे भी बता दिया। भापड़े के पेड़ में कोई बात रहती है क्या। वो सिर्फ दोस्त है। मुझे प्यार की बू आ रही है। सच में ऐसा कुछ नहीं है। होता तो सबसे पहले तुझे ही बताता। वो सब छोट, वहां पर सब कैसा है। या यार सब ठीक तो है पर तू साथ में नहीं ना, तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता। ये वासू, आजा यार। आरा आरा, आरा। चलिया रब रखता हूं, वारना रो दूँगा। ठीक। क्या हम मिल सकते हैं। हाइ। हाइ। इस वक्त तुम्हें जरूरत टाइम देख कर नहीं आती। बोलो क्या हुआ। डैड ने कॉल किया था, वो कल आ रहे है। उन्हें हमारे बारे में पता चला तो मुझे वापस घर ले जाएंगे। मुझे बहुए टेंशेन हुरी है। क्या करों कुछ समझ म!」 अहीं बहुत समय ही नि आरा ? इतनी जल्दी उन्हें हमारे बारे में बताने की जरूरत क्या थी ? ओ सर्या। दरएसल मैं कार की बात कर रही थी यह कार है या कोई टूटा हुआ खिलो ना मतलब काफी पुराना मॉडल है ना डैडी को नौकरी लगने के बाद से अब तक यूनकी फर्स्ट कार है तुम्हारे डैड का तो पताने ही पर कमपनी की बेचिवी फर्स्ट कार ज़रूर है प्लीज अभी डैडी को कार की यहालत बरदाश्ट नहीं होगी कुछ करो ना एए मैं क्या करूंगा अगर ओनलाइन सर्च करूं तो भी इसके सिर्फ फोटोस ही मिलेंगे स्पेर पार्ट मिलना मुश्किल है इस खटारा का कुछ नहीं होगा अब जब इतने प्यार से कह रही हूं फिर भी तुम क्यों नहीं करना चाहते हाँ टेंशन मतलो सिस्टर यहां टॉपिक कुछ और है प्लीज तो बदल दो किसने और तुम्हे उस वक्प मेरी गाड़ी के सामने आने के लिए यह सब तुम्हारी वजे से हुआ मेरी वजे से हुआ इसे ठीक कर ने कार के पीछे भी क्या डिजाइन है स्पाइडर गार कर दो कर दो तुम यह खटारा चलाती कैसे हो मया इसे तो भंगार में भी कोई नहीं लेगा सिर्फ एक्स्टीरियर में प्रॉब्लम है इंटीरियर कंडिशन एक तम कड़क है संबल कर दो कार कार को या खुद को मुपर्ड गव Alrighty, जस्ट विड़े आपके वर्या मज़ है आपके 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 अपके प्रॉब्लम है ड़्या वहल वर्या कर दो नहीं, तुम कहां हो टुम हो? प्लीज, जल्दी आजा, डैडी आ गए है तुभारे पेरेंट्स क्या करते हैं, बेटा वो हर घंटे मुझे फोन करके पूछते हैं, तुम क्या कर रही हो, बेटा मॉम ब्यूटी पाला चलाती है, और डैड हाउस हस्बन है बस पांच मिनिट में पहुँच रहा है, जल्दी आजा, बहुत तलब लगती है बहुत तलब लगती है, जल्दी अपने, तांक्यो अगर, यह लाइटर ब़र्टडे में कैंडल जलाने के लिए है बगर कैंडल है का, बद्जे आया का है माया, तुम्हारा रूम तो अच्छा है, लेकिन रूम में तच्छी नहीं है, मेरी बात मानो तो उस से दूरी रहना गाड़ी की कंडिशन तो ठीक ही लग रही है गाड़ी तो ठीक है, मगर पीछे अब मैं क्या करूँ डैड़ी अच्छली ये बाप को इता चाती पढ़ाई कही चल रही है, मिड़ा शायद तुम्हारे दिमाग में कुछ औरी चल रह है भं, हम तुम्हारे दिमाग में कुछ औरी चलर रहा है धुन्त वरी मा आया, मुझे तुम पर पूरा भ data यहा थ। घस्ड तुम्हारी मा तो खामका टेंशन लेती रहती है कि तुम्हें अटमिशन मिले की भी है और पता है मैंने क्या कहा, टेंशन की तो कोई बात ही नहीं, शील्ड मेकस प्राउड मैंने ठीक कहा नहीं येस टैटी तुम्हा रही हो? नहीं आज कोकिलत आई, इतनी शान्त क्यों है, क्या बात है, अपने रॉक स्टार से मिलने नहीं गई आ रही हूँ तो आजाओ क्या बात है माया, कभी कहती हो मिलना है, कभी कहती हो नहीं इतना कन्फ्यूजन क्यों है, मन करे तो आजाओ वरना मताओ, सिंपल तुम्हारे लिए हर चीज सिंपल है, क्योंकि तुम अपनी पसंद की जिंदगी जी रहे हो, सब की किसमत इतनी अच्छी नहीं होती, अगर तुम मेरी जगह होती, तो समझ में आता हे, बिना प्रॉब्लम बताया, बिजली के तरह बरस क्यों रही है, नहीं तो क्या करूँ, जानत्या, मेरे पैदा होने के वक्त मेरा नाम रखने से पहले ही, मेरे गरवालों नाम के आगे डॉक्टर फिक्स कर दिया, पश्पन में फीडिंग सरिमनी के वक्त, सब ने खाने के स वो तो अच्छा हुआ कि सचिन तेंडूलकर और सानिया मिर्जा मेरे घर पैदानी हुए, वरना सचिन को इंजिनियर और सानिया मिर्जा को डॉक्टर बनाते हैं मेरे परिवार वाले, यह मजाक नहीं है, वो तो चाहते हैं कि मैं पेशन का हाथ पकड़ कर उनका हाल जानू अगर मेरा सपना है कि मैं एक सिंगर बनू और अपने हाथों में माइक पकड़ कर गाने गाऊ अभी, मैं यह नहीं कहती कि मेरी फैमिली मेरे लाइफ के बारे में गलत सोचती है, बट क्या मुझे अपनी सिंथे की जीने का हाख नहीं है, सम्टाइम्स, आ हेट माइसेल्फ, लेकिन पहले और आज में सिर्फ एक फर्क है, आज तक जब भी ऐसा सिचुएशन आया, तो मैं खुद ही सोचती रहती, खुद को दोश देती, और चुप हो जाती, मगर आज तुम से शेर कर सकती हूँ, यही मेरे लिए काफी है, मेरा और म्यूजिक का कोई रिष्टा नही अभी, छोड़ो यह सब, आओ, पर कहां, अभी, अभी सुनो तो यह मुझे कहला है हो, मैं सिर्फ छे साल का था माय, जब मा गुजर गए, तब ये भी नहीं पता था कि मरना क्या होता है, सोचता था बहुत रोंगा तो मा वापस आजाए थी, जब मन उदास होता, यहां कर रो लेता, तब वो मेरी जिंदगी में आया, और हमारी इतनी दोस्ती भी नहीं थी, मेर एक दोस्त था, पर जब मैं मा के गम में था, तब वो फरिष्टा बन कर आया, और मेरा हाथ थाम कर उस गम से बाहर निकाला, मुझे लगा इस गम से निकल ही नहीं पाऊंगा, फर मैं तो काफी आसानी से निकल गया, लाइफ की किसी भी सिचुएशन को उससे कंपेर करूं, तो सब सिंपल लगता है, तुम्हारी भी कुछ यही हालत है, डॉक्टर को 24 गंटे काम करने की जरूरत नहीं, बस 8 गंटे द प्यार नहीं करेगा मया, पर सब सचिन और सान्या की तरह लगी नहीं हो सकते, एक बार गाके तो देखो, पता तो चले सुर है या शोर है, क्या मतला भी तुम्हारा, जब तुम्हे बात्रूम में गाते हुए सुनोंगे तब पता चलेगा मेरा टैलन क्या है, तो तुम्हार तुम्हारा टैलन्ट देखने के लिए मुझे तुम्हारे बात्रूम में आना पड़ेगा, प्यार क्या इसे ही कहते हैं, तो फिर शुरू हो गई, दोस्ते मरा इसले इतनी क्लोज हूँ, तुम उससे इतनी क्लोज हो, ये प्यार नहीं तो क्या है, उसने प्रोपोस कर दिया बियर खताम होने से पहले कुछ सवाल पूछो, बियर विद अभी है, पूछो, तुम्हें अपने दोस्तों की कौन सी बात पसंद नहीं, जब सब को चड़ जाती है, और मुझे नहीं चड़ दी, तो मुझे उनका टॉर्चर सहना पड़ता है, और उनकी कौन सी बात पसंद बेस्ट फ्रेंड उन कहानियों का हिस्सा होता है, अगर हम हॉस्पिटल मैडमिट है, तो हमारा फ्रेंड हमसे पूछेगा, कि अब तुम्हारी तबियत कैसी है, बेस्ट फ्रेंड पूछेगा नर्स कैसी है, अभी, आज तुम बहुत फॉर्म में लग रहे हो, यह तो बियर होता है, जो तुमसे प्यार करता है, तुम उससे क्या एक्सपेक करोगे, रोना, क्या का, रोना, हम दूसरों के लिए हसने की गुस्सा होने की आक्टिंग कर सकते हैं, रोने की आक्टिंग नहीं कर सकते, अगर कोई हमारे लिए रो रहा है, तो वो दुनिया में सबसे ज्या अज तक मौका ही नहीं मिला डोंट वरी बहुत चल्दी मौका मिलेगा अब तो मेरी जिन्दगी का हिस्सा बन गया हो इड मेंस अलॉट फैमली को कंवेंस कर पाऊंगी या फर डॉक्टर बनकर जिन्दगी गुजारूंगी पता नहीं कल चाहे मेरा फ्यूचर जो भी हो मगर म्यूजिक नहीं छोड़ूंगी क्या हम रियसल करें उस दिन पहली बार ऐसा लगा कि माया दिल ही दिल में मुझसे प्यार करने लगी है और यही खुशखबरी लेकर मैं वासू के घर पहुंचा पहुंचा